There is a a yogic
एक योगासन है जिसे साष्टांग कहा जाता है। इस आसन में आप अपने शरीर के आठ बिंदुओं से जमीन को छूते हैं और वहीं रुकते हैं।
you you touch eight points of your body to and hold it there.
इस आसन में विशेष रूप से फेफड़े एक खास तरीके से काम करते हैं, इसके कई पहलू हैं, पर हम सिस्टम में oxygen का स्तर बढ़ाने की बात कर रहे हैं।
In this lung, particularly functions in a certain way, various aspects, enhancing oxygen.
इस आसन में पूरा पल्मोनरी सिस्टम अनोखे तरीके से काम करता है।
The entire pulmonary system functions unique way.
ये उन आम आसनों में से एक है जिसे करते हुए आम तौर पर कई गलतियाँ होने लगी हैं।
One of the most common asanas has gotten distorted in many ways,
हर भक्त को इस मुद्रा में जाना चाहिए, पर निर्देश और समझ की कमी के कारण वो बस जमीन पर लेट जाते हैं।
where all every devotee is supposed but lack of instruction and understanding, just lying down
यहां शरीर के आठ बिंदुओं को जमीन से छूने या साष्टांग करने का सही तरीका दिखाया जा रहा है। वहीं रुककर आपको सामान्य से थोड़ी गहरी सांस लेनी है।
points of your body, holding it that way, breathing slightly deeper than normal.
यहां माथा, छाती, दो हाथ, दो घुटने और पैर के अंगूठे जमीन पर हैं, एड़ियां एक साथ हैं।
Here, forehead, chest, hands, two knees and the big toes are on the floor, heels together.
ऐसे रुकने पर सांस स्वाभाविक रूप से थोड़ी तेज हो जाएगी।
The breath will naturally come in a slightly exaggerated way.
इसी तरह बने रहिए, हो सके तो छह से सात मिनट तक, वरना तीन मिनट से शुरू करें।
Hold it that way six to seven minutes. Minutes.
छह से सात मिनट ऐसा करने के बाद
After you have done this for six to seven minutes, relax your body so that the entire body touches the floor and get into asana.
अपने शरीर को आराम दें ताकि पूरा शरीर फर्श को छुए और फिर मकर आसन करें।
If you're a male person,
अगर आप पुरुष हैं तो बाएं हाथ के ऊपर दाहिना हाथ रखें।
right left hand.
अगर आप महिला हैं तो बायां हाथ दाहिने के ऊपर रखें, उस पर अपना माथा रखें और अपने शरीर को तीन से चार मिनट तक आराम करने दें।
A woman, left top of the right hand, on top of for four minutes. And then
और फिर अपने दाहिने पैर को ऐसे घुमाएं कि जांघ शरीर के साथ 90 डिग्री का कोण बनाए और घुटने से नीचे का हिस्सा भी आपके पैर के जांघ वाले हिस्से के साथ 90 डिग्री का कोण बनाए और अपना सिर दाईं ओर मोड़ें, आंखें बंद, सामान्य सांस और तीन से चार मिनट तक इस मुद्रा में आराम करें।
such a way that it is, the thigh is at right body below the knee is also to the thigh part of the leg. Turn your head closed, breathing and relax four minutes.
और दूसरी तरफ भी ऐसा ही करें।
The same on the other side.
अपने सिर को बाईं ओर मोड़ें, अपने बाएं पैर को ऐसी मुद्रा में लाएं जैसे आप लगभग कुर्सी पर बैठे हों,
Get your left leg where it is almost like you're a chair. That is, your right
यानी आपकी जांघ शरीर के बाकी हिस्सों के साथ 90 डिग्री का कोण बनाएं और घुटने के नीचे पिंडली और टांग का अगला हिस्सा भी जांघ के साथ 90 डिग्री पर हो और आपका सिर आपकी हथेलियों पर और बाईं ओर हो।
below the knee, shin and calf muscle is also is located left, rest upon your
तीन से चार मिनट तक इस मुद्रा में आराम करें।
and relax for three to four minutes.
अब फिर से छह से सात मिनट के लिए साष्टांग करें।
And once again, six to seven minutes, you can do a cycle like this three times at a time.
आप एक बार में ऐसे तीन चक्र कर सकते हैं और आप इसे दिन में चार से पाँच बार कर सकते हैं, खासकर क्योंकि आप में से अधिकांश लोग अभी मास्क पहने हुए हैं तो इन्फेक्शन के बिना भी oxygen की कमी का खतरा है।
You can do it four to five times a day, because most of you are wearing masks right now, the danger decreased oxygen levels, even without happen because of this.
इसीलिए अगर आप दिन में चार से पाँच बार ऐसा करते हैं तो आपकी oxygen का स्तर ज़रूर बढ़ जाएगा।
If you do four to five times in a day, this regimen, your oxygen levels will definitely be up and follow this with Simha Kriya so that your immune system much better.
और इसके बाद सिम्हा क्रिया करें ताकि आप रोगों से बेहतर लड़ पाएँ।
There is substantial medical evidence today to show that actually works like this.
आज काफी चिकित्सा सबूत हैं जिनसे पता चलता है कि यह वाकई कारगर है।
Many universities their research into this, so don't go on debating this.
कई विश्वविद्यालयों ने इस पर शोध किए हैं, तो इस पर बहस मत कीजिए, बस ये आसन और क्रिया कीजिए।
Put this into action. It is not an absolute preventive.
ये एक पूरा इलाज या बचाव नहीं है, पर हमें समझना होगा कि सेहत भी एक साथ पूरी तरह प्रकट नहीं होती।
We must understand our health is not an absolute either. Our health is a sequence incremental steps.
हमारी सेहत कई कदम जो हम उठाते हैं उसका नतीजा होती है। इस महामारी के समय कृपया ये कदम उठाएँ और जितना हो सके ये पक्का करें कि आप उसका शिकार न बने और ना ही इसे फैलाएं।
Please take at these times and ensure to whatever extent possible, you do not become, nor do you become a spreader. Namaskaram.
नमस्कारम और धन्यवाद।
साष्टांग और मकरासन को खाली पेट की स्थिति में करना चाहिए, यानी नीचे दिए निर्देशों के अनुसार कुछ समय रुककर यह दोनों अभ्यास करें। भरपेट भोजन करने के बाद चार घंटे रुकें। फल या कुछ बिस्किट जैसा नाश्ता करने के बाद ढाई घंटे रुकें। चाय या कॉफ़ी जैसा कुछ पीने के बाद डेढ़ घंटे रुकें। पानी पिया जा सकता है। गर्भवती महिलाओं को साष्टांग या मकरासन नहीं करना चाहिए, हालाँकि वे सिंह क्रिया कर सकती हैं।